हेलो गाइस, तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे migration क्या है और migration से रिलेटेड कौन-कौन सी थ्योरीज हैं जो कि दी गई हैं migration के डिस्कोर्स में। तो प्यारे दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, migration का मतलब है कि किसी भी व्यक्ति का या व्यक्तियों के समूह का एक जगह से जाकर के दूसरी जगह बसना, और ये बसना शॉर्ट टर्म भी हो सकता है, मतलब कम समय के लिए हो सकता है, या परमानेंटली हो सकता है। मतलब जब migration में चेंज ऑफ लोकेशन होता है, so change of location short term भी हो सकता है या लॉन्ग टर्म या फॉरएवर के लिए भी हो सकता है। तो कुल मिलाकर के हमेशा जो चेंज ऑफ प्लेस होता है वो migration में होता है। इस टेम्परेरी और परमानेंट migration को मैं उदाहरण के द्वारा समझाऊं तो जैसे अभी कोरोना में लॉकडाउन हुआ तो बहुत सारे लेबर सिटीज से लौट करके गांवों की तरफ गए, और फिर जब कोरोना धीरे-धीरे थोड़ा कम हुआ तो उनके लौटने की प्रवृत्ति दिख रही है। तो मतलब गांवों से शहरों की तरफ या शहरों से गांवों की तरफ रोजगार के लिए लोगों का जाना, ये शॉर्ट टर्म migration है। लेकिन जैसे आपको पता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच में विभाजन हुआ था, जब भारत स्वतंत्र हुआ था तो लोग यहाँ से जाकर के पाकिस्तान की साइड भी बसे थे और वहां से भी बहुत सारे लोगों ने पलायन किया था इंडिया की तरफ। तो वो जो migration था वो परमानेंट migration था या अस्थायी प्रवास था। दोस्तों, जब हम migration की स्टडी करते हैं तो दो टर्म हमको बहुतायत देखने को मिलते हैं, ई migration और immigration. जिसे मैं हिंदी में बोलूं तो ई migration का मतलब होता है उत्प्रवास और immigration का मतलब होता है अप्रवास। तो दोस्तों, इन टर्म का मतलब क्या है ये देखते हैं। इमिग्रेट का मतलब है कि लोगों का एक कंट्री को छोड़ करके दूसरी कंट्री में जाना, मतलब ओरिजिन जो कंट्री है जहां पर आदमी का जीवन है या जहां पर आदमी पैदा हुआ है, वहां से जा करके दूसरे किसी कंट्री या दूसरी किसी डेस्टिनेशन पे, अगर देश के अंदर है तो दूसरी डेस्टिनेशन और देश के बाहर है तो मतलब दूसरी कंट्री वगैरह में सेट होना। तो ई माइग्रेट का मतलब यही है कि एक कंट्री को छोड़ करके या एक प्लेस को छोड़ करके दूसरी प्लेस पर जा करके सेटल होना। तो जो आ, आ, कंट्री ऑफ ओरिजिन है वहां के लिए वो क्या होगा, वो एमिग्रेंट होगा, याद रखिएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस इमेज में, ई माइग्रेट का मतलब है निकल करके जाना। तो दोस्तों इसका उदाहरण मैं आपको दूं तो जैसे इंडिया की बहुत बड़ी लेबर फोर्स ई माइग्रेट हुई है, कहाँ के लिए? यूएई के लिए। तो वो जो लोग गए हैं इंडिया के लिए वो ई माइग्रेट हुए हैं और वो यूएई पहुंचे हैं, तो वहां के लिए वो इमिग्रेंट होंगे। तो इमिग्रेट का मतलब यही है कि to move into a non native country, जो कंट्री या जो प्लेस किसी आदमी की बर्थ प्लेस नहीं है वहां पर जा करके उस आदमी का बसना और वहां के लोगों के लिए फिर वो क्या हो जाएगा, वो इमिग्रेंट हो जाएगा। तो दोस्तों, तो जैसे इंडिया की जो लेबर फोर्स यूएई गई है वहां पर काम कर रही है, तो यूएई के सिटीजन्स के लिए वो लोग क्या किए हैं, इमिग्रेट किए हैं, तो वो इमिग्रेंट्स होंगे। तो इमिग्रेंट्स का मतलब होता है जा करके बसना, और immigration का मतलब, एमिग्रेशन का मतलब या ई migration का मतलब क्या होता है कि कहीं से निकलना। तो दो, दोस्तों आई थिंक ये आपको बहुत ही क्लियर हो गया होगा। प्यारे दोस्तों, तो आप बात करते हैं कुछ फैक्ट्स की। तो फैक्ट्स का मतलब यही है कि जो migration है वो किस तरीके से हुआ है। जो गवर्नमेंट डेटा है 2011 का जो census है वो ये कहती है कि टोटल 45.6 करोड़ माइग्रेंट जो है माइग्रेट हुए हैं 2011 में, जो कि 31.5 करोड़ था 2001 में। मतलब कि 38% जो पॉपुलेशन है इंडिया की उसमें migration की टेंडेंसी देखी गई है। और बात करी जाए इंटरनेशनल migration की, मतलब इंडिया के बाहर, तो खाली 2 से 3% लोग टोटल माइग्रेंट्स में से इंडिया के बाहर गए हैं। इंडियन डायस्पोरा या इंडियन जो माइग्रेंट्स हैं वो पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड फैले हुए हैं। कई सारे देशों की बहुत बड़ी संख्या बनाते हैं इंडियन माइग्रेंट्स। तो दोस्तों migration जो है ये डोमेस्टिक भी हो सकता है और ये इंटरनेशनल भी हो सकता है या अंतरराष्ट्रीय भी। तो घरेलू भी हो सकता है और अंतरराष्ट्रीय भी हो सकता है। घरेलू का मतलब यह है कि सपोज जैसे कानपुर से कोई आदमी दिल्ली के लिए माइग्रेट कर जाए या दिल्ली से मुंबई के लिए माइग्रेट कर जाए, तो ये विद इन कंट्री मूव कर रहा है, जो नेशन है उसी की सोवरेंटी के अंदर मूव कर रहा है। तो ये हो गया डोमेस्टिक migration या घरेलू प्रवास। और इंटरनेशनल का मतलब यह है कि ये देश से आदमी, कोई आदमियों का समूह जो है वो बाहर निकल रहा है। मतलब अगर जैसे दिल्ली से कुछ लोग मूव कर जाएं सपोज रसिया के लिए, या दिल्ली से मूव कर जाएं कुछ लोग यूएई के लिए या सऊदी अरेबिया के लिए, तो दोस्तों इस तरीके से जो प्रवास होगा वो क्या होगा, इंटरनेशनल migration होगा।
अब ये जो migration है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कि किसी भी जगह की पॉपुलेशन को घटाता या बढ़ाता है, मतलब पॉपुलेशन को चेंज करने में ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो जहाँ से माइग्रेंट्स जो होते हैं वो मूव करते हैं वहाँ की पॉपुलेशन घटती है। सपोज जैसे इंडिया से कुछ लोग जा गए काम करने के लिए यूएई, तो इंडिया की पॉपुलेशन को ये लोग क्या करेंगे, घटाएँगे, डिक्रीज करेंगे और यूएई पहुँच करके वहाँ की पॉपुलेशन को इंक्रीज करेंगे। तो प्यारे दोस्तों, इस तरीके से जहाँ से ये पॉपुलेशन मूव करेगी या माइग्रेंट्स जाएँगे वहाँ के रिसोर्सेस पर प्रेशर रिड्यूस होता है और जहाँ पहुँचते हैं वहाँ के रिसोर्सेस पर प्रेशर बढ़ा देते हैं। तो मित्रों, इसके कारण से कई बार बहुत सारी बाइनरीज देखने को मिलती हैं, जैसे अस वर्सेस देम की बाइनरीज या नेटिव वर्सेस नॉन नेटिव की बाइनरीज, या आप ये कह सकते हैं कि देसी और विदेशी की बाइनरी जो होती है, हम और वे लोग वाली जो बाइनरी होती है, या नेटिव और एलियन की जो बाइनरी होती है। तो ये सारी बाइनरीज बहुत बार कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह एराइज करती हैं, जो कि एकेडमिक डिस्कोर्स में बहुत ही ज़्यादा रिसर्च करी जा रही हैं। जिस तरीके से globalisation बढ़ रहा है और globalisation या वैश्वीकरण ने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है इस मोमेंटम को बढ़ाने में या migration को बढ़ाने में। तो प्यारे दोस्तों, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में बात करूँगा streams of migration in India, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और उसके साथ-साथ बहुत सारी थ्योरीज जो कि दी गई हैं migration को एक्सप्लेन करने के लिए, migration के प्रोसेस को पूरी तरीके से इलेबरेट करने के लिए, स्पेसिफाई करने के लिए। तो बने रहिए मेरे चैनल अविरल धारा ज्योग्राफी विद अम्बेश जेएनयू के साथ। मिलते हैं, thank you very much, but please don't forget to like, share and subscribe. Thank you guys.